दोस्तों, बहुत बार हम बहुत सी चीज़ें पढ़ते हैं, लेकिन एग्ज़ाम तक कितना रिटेन हो पाएगा ये कहना बहुत मुश्किल होता है। तो आज एक काम करते हैं, आज एक क्विज करते हैं। तो मैं आपको इसका समझाता हूँ कहानी क्विकली कि ये आइडिया कहाँ से आया क्विज करने का और ये आइडिया है क्या। दोस्तों, जैसे आप इतना कुछ पढ़ रहे हो, रिटेन करने की टेंशन भी हो रही है, तो एग्जाम में जैसे फॉर एग्जांपल Sociology की बात करें अगर, तो Sociology में आपको जो भी याद करना है एग्जाम में जाके आपको वो मेंस में लिखना है, ठीक है। वो प्री में आपसे चेक नहीं होता, मेंस में जाके आप लिखेंगे। तो अगर आप मेंस में जाके उसको लिख रहे हैं तो वहां पर जाकर आपको बहुत रिकॉल करना पड़ता है, बहुत रिकॉल करना पड़ता है। आपसे सवाल पूछा गया कार्ल मार्क्स के कुछ पर्टिकुलर आइडिया पर, तो आपको पूरी उसकी कहानी रिकॉल करनी पड़ेगी, उसके क्रिटिसिज्म रिकॉल करने पड़ेंगे, उसका रेलिवेंस रिकॉल करना पड़ेगा। थोड़ी सी चीज़ें ऐसी आ जाती है कि सामने बस कार्ल मार्क्स एंड उसका कुछ जो क्वेश्चन में जो भी फॉर्मेशन लिखी हुई है, बहुत कुछ आपको खुद से रिकॉल करना है। तो मेंस में एक ये सिंपल सी एक जो टेंशन रहती है कि आप खुद पर बहुत आप रिलाई करते हैं, लेकिन प्री में फॉर एग्जाम्पल प्री में आपके सामने ऑप्शन लगी होती है, ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी या डी सही है, आपको ऑटोमेटिकली कुछ तो ऑटोमेटिकली ही रिकॉल हो जाता है वो ऑप्शन देखकर कि कौन सी सही लग रही है, सी सही लग रही है, डी सही लग रही है। लेकिन मेंस में ऐसा नहीं होता। तो ए-, एक हमने चीज़ सोची, हम अभी तक जितने प्रीवियस बैचेस रन करते आ रहे थे Sociology के, वहां पर ऐसा सच हमने कभी यूट्यूब पर अपने कभी हमने उस पर अनाउंस नहीं किया कि हम ऐसा करेंगे, लेकिन हम करते आ रहे थे अपने Sociology के बैचेस में। हम क्या करते थे, हम क्विजेज ऑर्गेनाइज करते थे। क्विजेज सर इसका मतलब क्या होता है? क्विजेज का मतलब बहुत सरल होता है कि हमने जो पढ़ाई करी, जो चैप्टर पढ़ा, उससे जुड़े हुए हमने कुछ एक चार पांच सवाल पूछ लेते हैं बच्चों से। चार पांच सवाल सर कौन से वाले, जो बिल्कुल हम सिंपल बेसिक से एक मल्टीपल चॉइस एमसीक्यूज टाइप वाले बनाकर बच्चों से पूछ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं पूछूं कि थ्योरी ऑफ एलियनेशन किसने दी थी, डरखाइम ने दी थी या कार्ल मार्क्स ने, है ना। बहुत सिंपल सवाल है अगर आपने पढ़ाई शुरू कर दी है तो सर ये कार्ल मार्क्स ने दी थी, that's it, recall हो गया। अच्छा, मैं theory of alienation Karl Marx ने कौन सी किताब में दी थी, दास कैपिटल में दी थी या फिर पॉलिटिकल रेवोल्यूशन वाली किताब इन जर्मनी, कौन सी में दी थी? सर ये अब मेरे को थोड़ा लग रहा है मुश्किल सवाल हो गया, दास कैपिटल में लिखा था, ठीक है। तो इसीलिए जैसे हम ऐसे चेक करना शुरू करते हैं तो हम क्या करते हैं, हम एक अपने आप को इतने लेवल पे पुश करते हैं जो कि हम अपने आप को थोड़ा रिटेन करने के लेवल पे पुश करते हैं, एंड रिटेन अच्छा हो जाएगा अगर तो एग्जाम में डेफिनेटली मार्क्स बेटर आते हैं। एनालिसिस करना अगर आपको किसी क्वेश्चन का कि कार्ल मार्क्स के एलियनेशन के कॉन्सेप्ट का एनालिसिस कीजिए, क्रिटिसिज्म कीजिए, कुछ भी आपसे सवाल पूछा गया लेट्स से, तो आप उसमें जितना बेहतर आंसर अपने, अगर आपके पास कुछ ऐसे पॉइंट्स होंगे कि ये चीज़ कहाँ पे कही गई थी एंड उस चीज़ के बारे में अगर मेरे पास ये आइडिया है, तो आप एग्जामिनर के सामने भी थोड़े पढ़े लिखे आते हैं, एकदम ऐसे ना प्रेजेंट होते हैं। तो इसीलिए मेरा आइडिया जो हमारा सिंपल आइडिया है, जो हम क्या करते थे, क्विजेज ऑर्गेनाइज करते थे बच्चों को थोड़ा सा एक तरह से पुश करने के लिए कि आपने पढ़ तो लिया, एक बार क्विकली चेक करो रिटेन कितना हुआ, एमसीक्यूज के थ्रू चेक करते हैं, ठीक है। तो मेंस का आंसर बनाओगे एटसेट्रा, वो तो चलो सेपरेट हमारी टेस्टिंग चली रही है, वो तो हम आपको बताते भी है ना कि इवैल्यूएशन होगी आपके आंसर के एटसेट्रा। लेकिन एमसीक्यूज के बारे में हम ऐसे ऐसा हम यूट्यूब पे स्टेट नहीं करते थे कि यूट्यूब पे हम ऐसे बोल के नहीं करते थे कि अच्छा ये देखिए हम आपको हर चैप्टर के अंत में एमसीक्यू।
भी देंगे, नहीं ऐसा नहीं हम बोलते थे, लेकिन हम बच्चों को दे देते थे टेलीग्राम के थ्रू, ठीक है। तो टेलीग्राम में बच्चे आते थे एंड वो आके चेक करते थे, अरे यहाँ पे आज हम जो कुछ क्विज ऑर्गेनाइज हो गया है इस चैप्टर पे, बढ़िया रहता है, बहुत बढ़िया, आपके रिकॉल की कैपेसिटी बहुत इंक्रीज हो जाती है सडनली। जैसे ना कई बार तो ऐसा होता है रूड शॉक मिलता है हमें, रूड शॉक मिलता है, अरे मैंने चैप्टर पूरा पढ़ लिया था, मुझे काफी कॉन्फिडेंस आ गया था, लेकिन यहाँ पे जो दस सवाल पूछे गए ये दस सवाल में मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा, मेरे सिर्फ दो सही हुए, तीन सही हुए, जबकि दस के दस सवाल सारा का सारा जो हमने कॉन्टेंट पढ़ा है उसी में से बनाए गए हैं एंड उसी में से बनाए गए हैं ताकि थोड़ा सा आपको पुश किया जाए कि रिटेन करने की आप कैपेसिटी को चेक कीजिए एंड कॉम्प्लेसेंट मत हो जाओ। कॉम्प्लेसेंट मतलब कि ईजी मत पड़ जाओ, हाँ मैंने पढ़ लिया मुझे हो जाएगा एग्जाम में, नहीं, हमें रिटेन करना पड़ता है, ठीक है। तो इसीलिए हमने टेलीग्राम पे शुरू किया। लेकिन अभी हम जैसे आने वाले बैचेज हैं एंड सिंस जैसे थोड़ा ओपन बैचेज हैं, ओपन मतलब कभी भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, तो वहां पर कोई बच्चा कभी ज्वाइन कर रहा है, कोई बच्चा लेटर ज्वाइन कर रहा है, तो टेलीग्राम में इसको ऑर्गेनाइज करने से बेहतर है हमने सोचा कि काम करते हैं, इसको पार्ट ऑफ our course बना देंगे। हम कोर्स में चैप्टर खत्म किया, मान लीजिए चैप्टर वन खत्म किया, अंत में कुछ चार पांच दस सवाल पूछ लिए चैप्टर वन से जुड़े हुए, एमसीक्यूज पूछ लिए, हाँ थोड़ा रिटेन चेक करने के लिए। चैप्टर टू खत्म किया, थ्री फोर एंड then ऐसे करते करते थोड़ा सा Retention पे और ध्यान देंगे। एज सच UPSC नहीं पूछने वाला नहीं, क्विजेस एमसीक्यूज नहीं पूछेगा UPSC, लेकिन हम क्यों कर रहे हैं ताकि हम रिटेन बेटर कर पाएं, बच्चों को थोड़ा और मोटिवेट, थोड़ा और पुश कर पाएं कि आप रिटेन कीजिए, आप सोशो पढ़ने आ गए हैं लेकिन सोशो में थोड़ा और एक्स्ट्रा एफर्ट लगाइए, तो हम ये छोटे छोटे क्विजेस ऑर्गेनाइज करेंगे, ठीक है। तो उसी का एक तरह से मान लीजिए कि क्विज टाइम है ये, एंड इस क्विज टाइम में हमने पूरे जो पेपर वन पेपर टू, मान लीजिए आपने सोशो खत्म कर ली है, सोशो खत्म करने के बाद आप यहाँ पे पढ़ने बैठे हैं, आज इसको देख रहे हैं वीडियो को, तो चेक कीजिए कि पूरा पेपर वन पेपर टू से हमने यहाँ पर आपके लिए कुछ सवाल निकाले, तो इन सवालों में आपको कितने आते हैं, ठीक है। तो ये सिंपल सी चीज है कि टोटल पंद्रह सवाल है यहाँ पर, ठीक है, पूरे सिलेबस से पेपर वन पेपर टू से सिर्फ पंद्रह सवाल, that's it, बहुत हैवी भी नहीं किया, ठीक है। एंड डिफिकल्टी लेवल इनका कुछ इजी है, कुछ इंटरमीडिएट, कुछ टफ। सरल शब्दों में बताऊं तो जो six questions are easy and five are intermediate and four are slightly tough, ठीक है। तो पंद्रह सवाल हैं ये, एंड हर क्वेश्चन के सिर्फ दो ऑप्शन लगाई हैं, ऐसा भी नहीं कि चार ए बी सी डी में से चूज करो, नहीं, UPSC ने जब पूछना ही नहीं है, सिर्फ आपकी रिकॉल चेक कराना है, तो दो ऑप्शन में चेक हो सकता है एंड एक ही करेक्ट आंसर है इसका। ऑलराइट, तो एक चीज है पहले सिंपल, मैं आपको सवाल पूछूंगा, उसका मैं फिर आपको बता दूंगा आंसर, एक्सप्लेनेशन हम थोड़ा लेटर करेंगे, गेटिंग it, कि पहले मैं आपको सवाल पूछूंगा ताकि आप रैपिडली अपने पंद्रह सवालों को रैपिडली देख पाएं कि सही था कि गलत। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि अच्छा ये सवाल के थोड़ा और एक्सप्लेनेशन क्या हो सकती है क्या नहीं, लेकिन बस हम अभी देखेंगे कि ए आपने मार्क किया, ए सही था या गलत था। ऑलराइट, शुरू करें, पंद्रह सवाल रैपिडली चलते हैं। पहला सवाल दोस्तों, पहला सवाल है कि इसमें से कौन सी जो यहाँ पे गिवन है, जो टाइप्स गिवन है, इसमें से कौन सी नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग का टाइप है? क्या वो स्नोबॉल सैंपलिंग है या क्लस्टर सैंपलिंग?
आप कहीं सर ये क्या बोल रहे हो, आप तो मैंने कभी वर्ड नहीं सुना। अरे हमने तो ये सभी लेक्चर्स में कवर किया हुआ, इनफैक्ट यूट्यूब पर लेक्चर्स अवेलेबल है, उसमें भी कवर्ड है। बताइए नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग में इनमें से कौन सा वाला जो काउंट होता है? तो दोस्तों right answer, right answer is non probability sampling में इंपॉर्टेंट टाइप है हमारे पास स्नोबॉल सैंपलिंग। क्या होता है हम देखेंगे अंत में, सही था कि गलत, इसको काउंट कीजिए। पंद्रह में से कितने नंबर आते हैं चेक करते हैं दोस्तों, ठीक है। अगला सवाल, अगले सवाल पे मार्क्स ने अपनी एक किताब में कहा कि आठ क्लासेस एग्जिस्ट करती हैं इस समाज में, इस पर्टिकुलर तरह के जो भी सिस्टम में आठ क्लासेस। मार्क्स ने वेरियस बुक्स लिखी हैं, एक बुक में उसने बात करी है सिर्फ छह क्लासेस की, एक बुक में आठ क्लासेस की, एक बुक में general have and have not की। तो कौन सी बुक में उसने आठ क्लासेस की बात की, हमने सिलेबस में कवर किया हुआ है, सवाल पूछा जाता है तो उसमें अगर हम मेंशन करें बात बढ़िया बन जाएगी। दोस्तों कौन सी किताब थी बताइए, revolution and counter revolution Germany या दास कैपिटल, कौन सी? And right answer is revolution and counter revolution in Germany. Alright, तो यहां पर उसने आठ क्लासेस की बात करी है, एक्सप्लेनेशन बाद में देखेंगे। और क्वेश्चन नंबर थ्री, रिफ्लेक्सिव Sociology, ये आना चाहिए मेरे हिसाब से, इजी है ये, हमने सिलेबस में कवर किया है और ये हर लंबस में गिवन है, वहीं से ही बोरोड है ये। एंड ठीक है, रिफ्लेक्सिव Sociology किसने वर्ड कॉइन किया था, जो टैलकट पार्सन्स ने या एल्विन गुल्डनर ने? दोस्तों बताइए right answer. Yes, Alvin Gouldner ने, बिल्कुल सही जवाब, ठीक है। ओके, then अगला सवाल, वो कह रहे हैं कि एक सेइंग है कि सेम, अगर हम सेम चीज को अगर हम कहें the saying of the same thing twice over in different words, ठीक है, twice over in different words, and जिसे जिसको जनरली हम कहते हैं कि थोड़ा फॉल्टी स्टाइल ऑफ नरेशन है, कि गलत तरीके से आप समझा रहे हो, क्योंकि थ्योरी बिल्डिंग में अगर आप नरेशन गलत कर रहे हैं, थ्योरी बिल्डिंग में अगर आप गलत तरीके से थ्योरी समझा रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली जो उस थ्योरी का इंपैक्ट भी गलत रहेगा एंड थ्योरी फॉर्मुलेशन भी गलत हो जाती है। हम ये चैप्टर थ्री में पढ़ते हैं। तो दोस्तों हम किस चीज से ग्रस्त हैं, हम टोटोलॉजी से ग्रस्त हैं या इलेजिटिमेट टीलियोलॉजी से? दोस्तों राइट आंसर टोटोलॉजी या illegitimate teleology, and right answer is यहां पे दोस्तों टोटोलॉजी, ठीक है दोस्तों। टीलियोलॉजी कुछ अलग चीज होती है, इलेजिटिमेट टीलियोलॉजी थोड़ी सी अलग है, मैं आपको समझाऊंगा अंत में। ओके, चार में से कितने सही हुए, एक दो तीन या चारों ही सही हैं, ठीक है, अकॉर्डिंगली अंत में देखिए। ओके, सिस्टम हार्मोनिक या डिसहार्मोनिक हो सकता है, ये आइडिया किसने दिया था, आंद्रे बेते ने या लुई डूमो ने? दोस्तों सिंपल सवाल, ये मेरे ख्याल से इंटरमीडिएट लेवल का, ये दिस इज not tough, हम इसको बिल्कुल शुरू में चैप्टर फाइव में भी देख लेते हैं, बाकी बाद में जाके हम पेपर टू में भी देखते हैं। Okay, right answer is Andre Beteille ने कहा था दोस्तों, आंद्रे बेतेल, बेतील जैसे मर्जी आप बोलते हैं इसको, ठीक है दोस्तों। ओके, अगला सवाल दोस्तों, स्टेटस क्रिस्टलाइजेशन, किसे स्टेटस की क्रिस्टलाइजेशन हो जाती है या फिर सिस्टम कैसा नजर आता है, ये एक टर्म दी थी, ठीक है, ये टर्म किसने कॉइन की थी, बॉटमोर ने या जेरहार्ड लेंस्की? बिल्कुल शुरू के लेक्चर्स में ये चैप्टर फाइव में, शुरू के लेक्चर मतलब चैप्टर फाइव में है ये। आंसर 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 दोस्तों, yes yes yes, right answer is Gerhard Lenski. Lenski ने कहा था स्टेटस क्रिस्टलाइजेशन के बारे में, समझाऊंगा मैं थोड़ा बाद में। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन दोस्तों, कौन से थिंकर ने कहा था कि थियोलॉजी को हमें थियालॉजी से रिप्लेस कर देना चाहिए, थिया का मतलब है गॉडेस। दोस्तों ये सवाल रटने का मैंने आपको तरीका भी बताया था, ये सवाल जब जैसे UPSC ने रिसेंटली ही पूछा था सवाल जो एक पर्टिकुलर, वहां पर ये यूज भी हो रहा था नाम, आराम से हम इसको रिकॉल कर सकते थे।
राइट आंसर दोस्तों, right answer is Karl Kraus. ठीक है दोस्तों, गलत तो नहीं करेंगे इसको, ठीक है। मैरी डेली भी वहां मेंशन है, फेमिनिस्ट आइडिया ऑफ रिलीजन जब हम पढ़ते हैं मैरी डेली का नाम भी आता है, लेकिन जो कैरल क्राइस्ट ने थियोलॉजी की बात कही थी। ओके, चलिए अगला सवाल दोस्तों, यहां पर वो कह रहे हैं कि ना जो तीन स्टेजेस हैं हिस्ट्री की, जिसके जो कॉम्टे ने कहा था कि तीन स्टेजेस हैं हिस्ट्री की, कौन सी कौन सी तीन स्टेजेस हैं कि इतिहास ऐसे चलता है, एक उन्होंने कहा था कि तीन स्टेजेस आती हैं, कौन सी कौन सी हैं? सैवेजरी, बार्बरिज्म, सिविलाइजेशन या थियोलॉजिकल, मेटाफिजिकल या पॉजिटिव। ये इजी क्वेश्चन है, this is not tough one. आप पढ़ते हैं तो आपको ये आना चाहिए, मैंने आपको उसका याद करने का तरीका भी बताया हुआ है एंड रिसेंटली सवाल भी पूछा गया था इस पर, तो अच्छी चीजें पूछा जाए सवाल पढ़े में से। दोस्तों answer is TMP, TMP is theological metaphysical positive, ठीक है, कॉम्टे जी का आइडिया, मुश्किल नहीं है ये भी सवाल। एंड then और एक इजी लाइन पे पेपर टू से, होमो हिरार्किकस, किसने कहा था कि कास्ट इंडिया में caste system is homo hierarchicus? दोस्तों हर्बर्ट रिस्ले या लुई डुमो, तुक्केबाजी मत करो, पढ़ा हुआ है तो ही बताओ, ठीक है। एंड then दोस्तों right answer is Louis Dumont, ठीक है। उन्होंने कहा था कि west homo equulus, India homo hierarchicus, ठीक है दोस्तों, कि हायरार्की में ह्यूमंस को लगा देते हैं हम। नेक्स्ट बहुत इजी सवाल, इंटरमीडिएट भी नहीं है, इजी की तरफ जाएगा ये। मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन ट्रेडिशन, ठीक है, एक कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी की गई भारतीय जो पूरे ट्रेडिशन की, बताया गया उसको कैसे एक्सप्लेन करें, बहुत सारी चीजों को मिक्स कर दिया गया, उसके प्रॉब्लम्स को बताया गया। किसने दिया था ये आइडिया, किताब भी लिखी थी इनफैक्ट, देसाई जी ने या योगेंद्र सिंह जी ने? And right answer as always Yogendra Singh ji, ठीक है। ये पेपर में तो अनगिनत बार सवाल पूछा जा चुका है, इनका पूरा डायग्राम रट लेते हैं हम, रटना पड़ता है पेपर में अगर हमें दस पंद्रह नंबर चाहिए तो। ओके, ठीक है, ओके। अब यहां पर एक वर्क है ए एम शाह का, हम ए एम शाह का वर्क पढ़ते हैं फैमिली के चैप्टर में, पेपर वन में भी, पेपर टू में भी कोट, कोट होता है, जो पेपर टू में वैसे ज्यादा कोट होता है। तो बताइए ए एम शाह का जो कौन, उन्होंने कौन सी स्टडी की थी, household dimension of the family in India या some aspects of family in Mahua? Okay please बताइए, इंटरमीडिएट टफ के बीच में रख दें इसको, इंटरमीडिएट टाइप सी है, it's not tough. Okay, right answer दोस्तों, right answer is option number A. Option number A, household dimension of family in India. Household का जब हम टॉपिक पढ़ते हैं तो हमें वहां पे कोट करना पड़ता है इनको, एंड जो महुआ वाला आईपी देसाई जी ने दिया था वो भी पढ़ते ही हैं, साथ ही लगा हुआ है, बस हमें रिकॉल गलत नहीं करना। आपको ऐसे, आपने अगर अभी पढ़ाई शुरू नहीं की, आपको लग रहा होगा अरे इतना कुछ पढ़ना पड़ेगा, दोस्तों इतना कुछ पढ़ना पड़ेगा, रिटेन भी करना पड़ेगा, लेकिन Sociology जब हम देखते हैं, Sociology पर्टिकुलरली थोड़ा सा कन्फाइंड है। हमने जिस तरह से सिलेबस कवर किया है वो सिलेबस कवर हमने एक तरह से ऐसे देखते हैं कि हम बहुत सारे हम चीजों के बारे में जानना चाहते हैं, उनको फिर एक एक सूत्र में पिरोते हैं एंड उसको हम अच्छे तरह से फिर जब प्रेजेंट करते हैं नंबर मिलते हैं, टचवुड। ओके ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अगला सवाल दोस्तों कि साइमल्टेनियसली यूनिवर्सलाइज, यूनिवर्सलाइजिंग भी हो रही है, पर्टिकुलराइजिंग भी हो रही है, ठीक है। आज के समाज में ऐसी टेंडेंसीज, मुश्किल सवाल, इसको क्या कहते हैं, ग्लोकलाइजेशन या होमोजेनाइजेशन, कि साइमल्टेनियसली चीजें यूनिवर्सलाइज भी हो रही हैं लेकिन पर्टिकुलराइज भी हो रही हैं।
ग्लोकलाइजेशन या होमोजेनाइजेशन? दोस्तों right answer, right answer is, अगर आपको नहीं भी पता था तो आप इसको गेस कर सकते हैं क्या है ये ग्लोकलाइजेशन, कि आपका मैकडोनल्ड बना तो रहा है आपका कि मैकडोनल्ड तो खुल गया इंडिया में, यूएसए की चेन, लेकिन बना क्या रहा है यहाँ पे आके पर्टिकुलर तरह के कल्चर के हिसाब से आलू टिक्की, ठीक है, आलू टिक्की यूएसए में नहीं बिकता होगा ना, इंडिया में बिकता है क्योंकि इंडिया में लोग खाते हैं, चाइना में नहीं बिकता होगा। ओके, अगला सवाल दोस्तों, ग्रेट ट्रेडिशन लिटिल ट्रेडिशन नामक जो चीजें थी, जो अर्बन और जो हम थोड़े गांव वाले ट्रेडिशन को थोड़ा सेपरेट आउट करके एक्सप्लेन किया, किसने एक्सप्लेन किया, ये वर्ड किसने यूज किए, ग्रेट ट्रेडिशन लिटिल ट्रेडिशन, इस पर सवाल पूछा गया है हमारे UPSC में, फिर से 2021 में पूछा गया है, 20 19 में, सब में इनमें रेफरेंस तो है ही है। तो कौन से किसने बोला था ये, मैकिम मैरियट या फिर Robert Redfield? Right answer, right answer is easy, Robert Redfield ने कहा था ये, and it's not again that tough. Okay, चलो दो सवाल रह गए, कितने सही हुए हैं, एक भी सही हुआ है अभी तक कि नहीं हुआ? अगर आपने पढ़ाई ही नहीं करी है तब थोड़ी ना सही होगा, ठीक है, पढ़ाई करिए, अगर तब भी सही नहीं हुआ तब चिंता का विषय है, ठीक है, क्योंकि अब UPSC की पढ़ाई कर रहे हैं, लेवल हमें चाहिए अच्छा। ओके, then दोस्तों यहां पर कह रहे हैं कि जो प्रिमिटिव मोड ऑफ प्रोडक्शन है इंडिया में, ये जो, जो एग्जिस्ट करता था, आर्यंस आए उन्होंने सारा डिस्ट्रॉय कर दिया, ये थियरी किसने फॉरवर्ड की थी, हमारे ए आर देसाई ने या जी एस घुरे ने, कि ट्रेडिशनल जो हमारे जो यहाँ पे जो रेजिडेंट्स थे उनको आके आर्यंस ने अपना गुलाम बना लिया, सब्जुगेट बना लिया, ये थ्योरी किसने फॉरवर्ड की थी, देसाई या घुरे? दोस्तों राइट आंसर is हमारे जो ए आर देसाई जी ने, ठीक है। देसाई अपनी किताब लिखते हैं, उसमें जो social background of Indian nationalism उसमें भी मेंशन करते हैं, ये पार्ट ऑफ सिलेबस है हमारा। ओके, आखिरी सवाल दोस्तों, आखिरी सवाल, क्या आप दिल थाम के बैठे हैं? ओके, एम एन श्रीनिवास ने कहा कि हमें जो जो भारत को स्टडी, हमें जो कास्ट स्टडी करनी चाहिए उसको एक हमने तरीके को, हमने एक अप्रोच को एक नाम दिया, एट्रीब्यूशनल अप्रोच कहते हैं उसको या इंटरैक्शनल अप्रोच। दोस्तों बताइए राइट आंसर, एट्रीब्यूशनल या इंटरैक्शनल, जो एम एन श्रीनिवास की अप्रोच है, ये UPSC में सवाल पूछा गया था तो उसमें हमें पूछा गया, and right answer is attributional approach, ठीक है। एट्रीब्यूट्स की कास्ट के कुछ एट्रीब्यूट्स होते हैं, हायरार्की होती है, सेगमेंटेशन होती है, ऑक्यूपेशन से जुड़ी होती है, पॉल्यूशन प्योरिटी की बात होती है, ठीक है। तो एट्रीब्यूट्स पे फोकस कर रहे थे, कौन थे वो, एम एन श्रीनिवास, तो इसलिए इनकी अप्रोच को भी एट्रीब्यूशनल अप्रोच कहा जाता है, ठीक है। पंद्रह में से कितने सही हुए कमेंट्स में बताना है, ठीक है। क्या अगर एक भी सही नहीं हुआ, एंड देखो पहली बात तो यह कि अगर आप पढ़ाई शुरू करने वाले हो, आपने पढ़ाई नहीं अभी तक, तो कोई टेंशन की बात नहीं है, लेकिन पढ़ाई कर चुके हो, है ना, एंड then उसके बाद नहीं हुआ, चिंता हो सकती है, तो please go back to your books, go back to your notes, थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू कर दो। आप कहेंगे सर प्री आ रहा है एटसेट्रा, थोड़ा हाँ प्री पे फोकस तो हमेशा ही हमेशा रहना चाहिए, इस वक्त आप ऑप्शनल फोकस मत कीजिए, लेकिन चिंता मत कीजिए बहुत सारी, अंत में जाके हम इसको जो प्री के बाद भी कवर कर सकते हैं, लेकिन आप थोड़ा थोड़ा अगर चाहते हैं टच में रहना, क्योंकि जैसे अभी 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 जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ आज, तो ये फेब्रवरी चल रहा है, अभी फेब्रवरी के से प्री थोड़ा दूर ही होता है, सौ प्लस डेज होते हैं, तो अकॉर्डिंगली आप इसको जो थोड़ा देख के है ना स्ट्रैटेजी बना के काम कीजिएगा, बहुत चिंता मत लीजिएगा कि अगर सही कम हुए, अगर सही ज्यादा हो गए तो भी अच्छी बात है, दैट्स अ गुड थिंग कि पढ़ाई की है, कुछ रिकॉल भी हो पा रहा है, ऑलराइट, ठीक है। तो Before we proceed to our जो हमारे जो डिटेल्ड आंसर्स, तो हमारे जैसे ना 24 दिन के आंसर राइटिंग वाले कोर्सेज चलते हैं, बताना बहुत जरूरी, बहुत से बच्चों को पता ही नहीं चलता, जब तक पता चलता है देर हो जाती है। तो जिसमें हमने 24-24 सवाल हम डिस्कस करते हैं। अगर आप शुरुआत कर रहे हैं तो बिगनर लेवल के 24 सवाल हैं, इंटरमीडिएट लेवल के 24 सवाल एंड जो थोड़ा प्रो एडवांस लेवल के 24 सवाल। तो हर मॉड्यूल तीन तरह के मॉड्यूल हैं एंड तीनों तरह के मॉड्यूल अवेलेबल, आप चाहे तीनों ही खरीद सकते हैं, दो खरीद सकते हैं, चाहे तो एक खरीद सकते हैं। थ्री थाउजेंड जो ईच, जो तीन हज़ार रुपये यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि बच्चे पूछते हैं प्राइस क्या है, तीन हज़ार रुपये। कोई बच्चे कहते भी सर ये महंगा है, तो महंगा है चौबीस सवाल सिर्फ तीन हज़ार में, क्योंकि जीएस में भी सेम कोर्स आता है हमारा ट्वेंटी फोर डेज का आंसर राइटिंग। तो दोस्तों सिंपल सा तरीका है यहाँ पर कि आपको जो है फीडबैक है, फीडबैक में पर्टिकुलरली अगर हम बात करें आंसर इवैल्यूएट तो हो ही रहा है। एक क्वेश्चन की जीएसटी हटाकर हम तीन हज़ार को देखते हैं, एक क्वेश्चन की कीमत अप्रॉक्सीमेटली सौ रुपये बैठती है। इट्स मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा नहीं है क्योंकि फीडबैक भी मिल रहा है हमें, और हम पर्टिकुलरली अगर हम जैसे चाहते हैं कि वीडियो सोल्यूशन, मॉडल आंसर्स वगैरह देखना जीएस में, तो और भी ज़्यादा इसमें इंटरेक्शन की पॉसिबिलिटी सर ने बढ़ा दी है। तो ये सब कुछ है, चौबीस सवाल है। एंड जो अगर हम अपने पेपर सोशो की बात करें तो बारह हमने पेपर वन से लिए हैं, बारह पेपर टू से सवाल होंगे आपके हर एक मॉड्यूल में, एंड हर एक आपको हर दिन एक सवाल मिलेगा चौबीस दिन तक। तो देखो जब मैं अपने ये हमारे अपने एक्सपीरियंस से निकला हुआ एक पर्टिकुलर तरह का ये सिस्टम है कि इसमें करते क्या है कि जैसे जब मैं अपनी पढ़ाई कर रहा था तो मुझे बड़ी बड़ी टेस्ट सीरीज से लगता है डर कि मैं अभी इतना मेरा जो लेवल नहीं है प्रिपरेशन का, मैं बड़ी टेस्ट सीरीज नहीं दे सकता। लेकिन एट द सेम टाइम अगर मैं सिर्फ एक एक सवाल लिख रहा हूँ, कोई मुझे चेक नहीं कर रहा है, मेरे पास कोई मॉडल आंसर नहीं है, तो भी मुझे लगता है मैं अधूरा रह गया, छोटा भी पूरा नहीं हो रहा, बड़ा भी पूरा नहीं हो रहा। तो इन बिटवीन कि एक सवाल तो लिखें कम से कम चौबीस दिन तक, बारह पेपर वन के, बारह पेपर टू के, कुछ तो हमारी बात कहानी आगे बढ़ेगी। ये सिंपल पंद्रह एमसीक्यूज आपने किए, इसी से कुछ तो पता लगता है ना हमें कितना रिकॉल हो रहा है कि नहीं हो रहा, क्योंकि रैंडमली सिलेक्टेड क्वेश्चंस ही हैं, ऐसा तो नहीं है ना कि पेपर में यही पूछे जाएंगे। रैंडमली कितना रिकॉल कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे, हमें आइडिया लगना शुरू हो जाता है। ठीक है, इस सिस्टम के साथ अगर हम थोड़ा सा प्रोसेस बना के चलते हैं, खुद को हम बार बार चेक करते रहते हैं, तो हमें आइडिया रहता है कि हम कितने पानी में हैं। तो हमें ऐसा होता है एग्जाम में जाके रूड शॉक्स नहीं मिलते, अरे मुझे कुछ आता ही नहीं है। तो इसलिए अपॉर्चुनिटीज हम क्रिएट करना चाहते हैं यहाँ पर कि अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हो आप सभी के आप सभी के लिए। एंड इस पर्टिकुलर चीज में यहाँ पे ना बहुत एक इंपॉर्टेंट डायलॉग होता है, बहुत इंपॉर्टेंट जो मैंने चीज पढ़ी किताब में, वो वो क्या होता है कि ना कई बार सिर्फ हमारा लैक ऑफ डिसिप्लिन होता है जो हमें लगता है कि हमें टैलेंट ही नहीं है। लैक ऑफ डिसिप्लिन के कारण हम खुद को डाउट करना शुरू कर देते हैं, थोड़ा सा डिसिप्लिन में आते हैं, थोड़ा सा खुद को हम एक एक मौका देते हैं, अपॉर्चुनिटी देते हैं, थोड़ा सा जो वापस रजीम बनाना शुरू करते हैं। अगर अच्छा नहीं चल रहा तो अच्छा चल रहा है, बहुत बढ़िया, प्लीज मेंटेन that thing. ठीक है दोस्तों, तो यही जैसे हमारा चौबीस दिन का शेड्यूल रहता है। क्वेश्चन वन चैप्टर वन से आएगा, then two three chapter four थोड़ा लंबा होता है तो दो सवाल पूछ लेते हैं, फाइव सिक्स सेवन लंबा होता है दो सवाल पूछ लेते हैं, एट नाइन टेन बारह सवाल पेपर वन के, and A one A two B one B two से एक सवाल, थ्री फोर से एक, फाइव सिक्स से एक, then C one से C two C three C four C five six से सी सेवन, तो बारह सवाल पेपर टू के। तो ये बारह बारह सवाल करते हुए चौबीस सवाल करते हैं। एंड अगेन अगर जैसे आप दो हज़ार तेईस की शुरुआत कर रहे हैं तो दो हज़ार तेईस का तो हमारा पूरा ही कोर्स अवेलेबल है ऑलराइट।
2023, 2024 <clears throat> जब की भी तैयारी कर रहे हैं, पूरा कोर्स वहां पर हमने जो एक तरह से जैसे इंटरैक्टिव तरह से बनाना शुरू कर दिए, तो वो कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। प्रीवियसली भी जैसे हमारा कोर्स उसमें बस चेहरा नहीं दिखता था, रैपिड डिलीवरी होती थी बहुत रैपिडली, वही सेम चीज़ है। अभी मैं आपसे बातें करते हुए आप मेरी थोड़ी शक्ल देख सकते हैं, लेकिन शक्ल देखते हुए बोर भी हो सकते हो, ठीक है। तो मिक्स से ही यहाँ पर हमारे पास जो रिव्यूज हो सकते हैं अकॉर्डिंगली, जो भी आपको पसंद है, दोनों कोर्स अवेलेबल हैं। और ऑलराइट, तो मैं आपको चाहता हूँ फटाफट समझाना। अभी आप चाहते हैं वीडियो बंद करना, बंद भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। पंद्रह में से अगर आपके बारह तेरह नंबर आ गए इट्स फाइन, ठीक है, आप चिल कीजिए, जाके पढ़ाई कीजिए आगे कुछ और। अगर नहीं नंबर आए हैं तो थोड़ा सा थोड़ा सा सुन लीजिए यहाँ पे कहानी। ओके, नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग। दोस्तों नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग क्या होती है, जहां पर जो हम अगर मान लीजिए हम हम चाहते हैं सैंपल बनाना, देखो पूरे देश के बारे में, जैसे मान लो अभी कहीं चुनाव हुए, चुनाव हुए मान लीजिए आप, आपके मान लीजिए उत्तर प्रदेश में चुनाव हुए, आबादी बीस करोड़ के आसपास है, तो बीस करोड़ में से लेट्स से पंद्रह करोड़ लोगों नागरिक होंगे, बारह करोड़ नागरिक होंगे जिन्होंने वोट डाली होगी या डाल सकते होंगे, है ना। बारह करोड़ लोगों को जाके तो मैं पूछ पूछ नहीं सकता कि सर आपने किसको वोट डाली। अगर मुझे लेट्स से जानना है कि रिजल्ट आने से पहले कि किसने क्या किया, कि किसने किसको वोट डाली, कौन जीतेगा। लेकिन लेकिन अगर मैं कुछ कुछ लोगों से पूछ लूं, बारह करोड़ में से लेट्स से मैंने कुछ कुछ लोग चुने, सैंपल बना लिया एक, और मैंने सोचा कि चलो इनसे पूछता हूं कि क्या किसको वोट डाली, तो मैं अज्यूम कर लूंगा इन्होंने अगर इसको डाली है तो ओवरऑल पूरे जैसे पूरे उत्तर प्रदेश में ऐसे वोट डाली होगी, पूरे पंजाब में जो सैंपल निकाल के देखा ऐसे वोट डाली होगी। जैसे आपका ब्लड का सैंपल होता है, आप, आपके ब्लड में कितनी आपको जैसे डायबिटीज है या नहीं है, क्या आपका शुगर लेवल चल रहे हैं एटसेट्रा, पूरा खून थोड़ी ना निकाल लेते हैं, एक छोटे से चुटकी भरी निकालते हैं खून। आप जब सब्जी खाते हैं, सब्जी खाते हुए थोड़ी ना कि पूरी सब्जी खा के चेक करते हैं नमक कितना है, एक एक चम्मच निकाल के चेक करते हैं कि, कि नमक कितना है, सैंपल ही निकालते हो। तो सैंपल निकालने में जैसे आप चम्मच आपने जो आपने कढ़ाई में से चम्मच निकाला, कुकर में से चम्मच निकाल के आपने चेक किया कि सब्जी में नमक कैसा है, रैंडमली कोई भी हिस्सा आ सकता है ना आपका ब्लड का, आपका कोई भी ब्लड आपके, चाहे वो नाक में था, चाहे वो हाथ में था, चाहे पैर का ब्लड था, ब्लड सैंपल तो कहीं से भी आ सकता है। तो प्रोबेबिलिटी किसी भी चीज की सिलेक्ट होने के बराबर है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि रैंडम रैंडम सैंपलिंग में मतलब क्या होता है, नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग में क्या मतलब क्या होता है कि अब किसी के सिलेक्ट होने के चांस बढ़ गया है कि ओके आप लेट्स से अगर हम वोटिंग वाले बिहेवियर की बात करें कि हम चाहते हैं जानना कि किसको वोट डाला, तो जो नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग की बात हो रही है उस पर मान लीजिए मेरे सेलेक्ट होने की शायद चांस है ही नहीं, क्योंकि मैं उत्तर प्रदेश में अगर वो सैंपलिंग हो रही थी मैं उत्तर प्रदेश में हूं ही नहीं, ठीक है, I am not a part of Uttar Pradesh. तो एंड लेट्स से उत्तर प्रदेश में लेट्स से मान लीजिए सिर्फ लखनऊ में स्टडी कर रहे हैं वो, तो लखनऊ के बाहर जो लोग रह रहे हैं उनका चांस ही नहीं है इस स्टडी में आने का, तो इसलिए उसको बोलते हैं नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग, कि जिसमें किसी का चांस है कि नहीं। स्नोबॉल सैंपलिंग क्या होती है, मान लीजिए मैंने आपसे पूछा कि आप सोशो की तैयारी कर रहे थे कि अच्छा कि ना मैं इसको स्टडी कर रहा हूं सोशो पे, तो अच्छा आपके आपसे मैंने कुछ फीडबैक ले लिया, मैं चाहता हूं कि अच्छा मुझे ना प्लीज आप अपने किसी दोस्त का नंबर दीजिए जो सोशो की स्टडी कर रहा है, तो अकॉर्डिंगली मैं उसे चाहता हूं आपने नंबर दे दिया मुझे, उससे मैंने पूछा स्टडी कर ली, तो आपका जो दोस्त था सिर्फ उसी का ही स्टडी में आने का जो हमारे पूरा जो प्रोसेस हम जो कर रहे थे, रिव्यू कर रहे थे, फीडबैक ले रहे थे, उसी का ही चांस बना।
बाकी किसी का चांस तो नहीं बना, जो आपका दोस्त नहीं था वो हमारे कभी स्टडी में शामिल ही नहीं हो पाएगा। तो एंड सिंस मैंने आपसे रेफरेंस लिया, आपसे रेफरेंस लिया, इसको बोलते हैं एक से एक, एक से एक रेफरेंस वाली चीज को क्या बोलते हैं, स्नोबॉलिंग। आपने देखा होगा ना वो स्नो का एक जो छोटा सा अगर टुकड़ा गिराते हैं वो धीरे धीरे पहाड़ी पे रोल करता जाता है, ऐसे बड़ी सी स्नोबॉल बन जाती है। स्नोबॉलिंग उसको कहते हैं। एक से एक से एक रेफरेंस लेते जा रहे हो आप एंड अकॉर्डिंगली अपना सर्वे कर रहे हो, जो भी स्टडी कर रहे हो उसमें आप डेटा लेते जा रहे हो, that is called snowball sampling, ठीक है। एंड सिंस रेफरेंस से आती है बात तो हर बंदे के चांस सेलेक्ट होने का बराबर नहीं होता, इसीलिए इसको बोलते हैं नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग, कि सभी का सेलेक्ट होने का चांस बराबर नहीं है, ये रैंडम प्रोबेबिलिटी नहीं है, एक this is this is एक रेफरेंस बेस्ड प्रोबेबिलिटी। ओके, ठीक है, इसको जब कॉन्टेक्स्ट में पढ़ेंगे और समझ आता है। ओके, आठ क्लासेस की बात करी काउंटर रेवोल्यूशन इन जर्मनी की उसमें, एंड then gradually Das Kapital में इंपॉर्टेंट एक जो बात कही थी उन्होंने, मैंने आपको पहले ही बताया लेक्चर में, एलियनेशन की बात कही थी। एंड then एक फ्रांस की सोसाइटी को स्टडी करते हैं जब मार्क्स, उसमें छह तरह की जो बात करते हैं क्लासेस एग्जिस्ट करती हैं। तो मार्क्स तो बहुत ही जैसे पढ़ाकू किस्म के इंसान थे, तो वो वेरियस तरह की सोसाइटीज को ही एनालाइज करते जा रहे थे। ओके, नेक्स्ट रिफ्लेक्सिव Sociology, वो कह रहे हैं कि अगर जो रिसर्चर है, रिसर्चर अगर डेटा पे बैठकर अब पहले से सोच के आया हुआ कि मुझे इस डेटा में से यही निकालना है, तो वो कह रहे हैं रिसर्चर थोड़ा सा हल्का काम कर रहा है, बढ़िया काम नहीं कर रहा। बढ़िया रिसर्चर वही है जो डेटा निकालेगा, डेटा को देखेगा, अरे मैं तो कुछ और सोच रहा था, कुछ और निकल के आया, रिफ्लेक्ट करेगा, रिफ्लेक्ट करेगा, सोचेगा। रिफ्लेक्सिव Sociology को वहीं पर ही एल्विन गुल्डर ने कहा कि रिसर्चर की इंपॉर्टेंस क्या है कि वो रिफ्लेक्ट भी करे डेटा पे एंड अकॉर्डिंगली कुछ नई नई कंक्लूजन वगैरह भी निकाले एंड अकॉर्डिंगली जो उसके साथ साथ बदलता भी चले, ठीक है, एक सेट आइडियाज पैटर्न को लेकर दिमाग में सिर्फ आगे ना बढ़े। ओके, टर्म है रिसर्च में पढ़ते हैं हम ये। ओके, then टोटोलॉजी। टोटोलॉजी क्या होता है कि एक ही चीज को हम अगर दो डिफरेंट जैसे तरह से कहें एंड रादर ऐसा हो कि वो एक कंफ्यूजिंग एस्पेक्ट जैसे नजर आए, ठीक है। ओके, मैं आपको पहले ना टीलियोलॉजी समझाता हूं। टीलियोलॉजी क्या होती है एंड कैसे वो इलेजिटिमेट बन जाती है। इलेजिटिमेट मतलब क्या होता है, नाजायज, ठीक है। लेजिटिमेट मतलब जायज, इलेजिटिमेट मतलब नाजायज, की बनती नहीं है बात, इलॉजिकल बात है। ओके, ठीक है। तो टीलियोलॉजी में जैसे फॉर एग्जांपल मैं बोलूं कि गर्मी बढ़ रही है, गर्मी बढ़ रही है, अब उसके बाद अगर बारिश आ गई, ठीक है, गर्मी बढ़ रही थी, बारिश आ गई, ठीक है, लेकिन मैं बोलूं कि गर्मी इसलिए बढ़ रही थी कि बारिश आ जाए, तो that is थोड़ा सा मैं अब गलत करना शुरू कर रहा हूं, मैं रीजनिंग गलत तरह से कर रहा हूं। कास्ट सिस्टम में इमेजिन कीजिए कि कास्ट सिस्टम के डेवलपमेंट शुरू हुई, मैंने थोड़ा सा भेदभाव शुरू किया, मेरे को लग रहा था मेरी हायर कास्ट है, किसी और की मैं लोअर कास्ट बना दूं, फिर मैं बोलूं कि अच्छा मेरे पास ये वाले जो कुछ फायदे, आपके पास ये वाले फायदे नहीं है, आपको रादर मैंने थोड़ा सा पनिश करना शुरू कर दिया कि आप यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, कुएं में पानी नहीं पी सकते, एटसेट्रा, है ना। तो मैंने कास्ट सिस्टम डेवलप हुई तो उसके कारण ये हायरार्की भेदभाव डेवलप हुए। हम बोले कि हायरार्की भेदभाव डेवलप हुए, उससे कास्ट सिस्टम डेवलप, डेवलप हुई, तो ये थोड़ा सा इलेजिटिमेशन की तरफ चले जाते हैं कि हम कि एक सिस्टम डेवलप होता है। तो इसलिए देखो अब जितनी मुंह उतनी बातें वाली बात होती है हमेशा Sociology में पर्टिकुलरली कि कौन सी थियरी किसको ज्यादा सही लग रही है थिंकर को, अकॉर्डिंगली उसके हिसाब से वो उसको जायज मानता है, दूसरा नाजायज मानता है। ओके, अब यहाँ पे टीलियोलॉजी में अगर आप इसको एग्जांपल कास्ट सिस्टम के एग्जांपल को ही अगर आप कंटिन्यू करें तो यहाँ पर जो एक इंपॉर्टेंट चीज क्या निकल कर आती है कास्ट सिस्टम में कि जैसे हायरार्की का डेवलपमेंट, किसी के साथ पॉल्यूशन लगा दिया कि अरे आप तो बिल्कुल पॉल्यूटेड इंसान हैं, आप यहाँ पर मंदिर में नहीं आ सकते, आप यहाँ कुएं में पानी नहीं पी सकते, आप इवन गली से भी नहीं निकल सकते। ऐसी चीजों को डेवलपमेंट तो विद टाइम विद टाइम होती गई। डे वन पे डिसाइड नहीं हुआ था, डे वन पर डिसाइड नहीं हुआ था कि नहीं ये लोग इनको हम ऐसा कहेंगे एंड हम ऑसम लोग कहलाएंगे, नहीं ऐसा नहीं, डे वन पर डेवलप नहीं हुआ, विद टाइम डेवलप हुआ। इसीलिए जब हम कॉज एंड इफेक्ट को, कि जब हम कॉज उसका और उसका इफेक्ट क्या रहा उसको कंफ्यूज करना शुरू कर दें, जैसे मैंने आपको बारिश का एग्जांपल लिया कि गर्मी बढ़ने से बारिश हुई, ऐसा नहीं हुआ कि बारिश होनी थी तो उसके लिए गर्मी बढ़ानी बढ़ानी शुरू कर दी भगवान ने, नहीं ऐसा नहीं है। तो कॉज एंड इफेक्ट दोनों हमें लगते हैं सही है सुनने में, लेकिन हमें थोड़ा थोड़ा सोचें तो कौन सी चीज जायज होती है कौन सी नहीं, that is called teleology. And कितना वो गलत तरह से सोच रहे हैं या हम उसको इलॉजिकल सोच रहे हैं तो वो इलेजिटिमेट टीलियोलॉजी बन जाती है। टोटोलॉजी का अगर हम एग्जाम्पल देखें तो मैं आपको ये भी समझाता हूँ। जैसे दोस्तों अगर मैं आपको बोलूं कि मान लीजिए आप UPSC के एग्जाम दे रहे हैं, मैं आपको बोलूं या तो आप UPSC के एग्जाम में सिलेक्ट होंगे या तो आप सिलेक्ट नहीं होंगे। अरे बिल्कुल एक शब्द ही बोल देना वाज इनफ कि या तो आप UPSC के एग्जाम में सिलेक्ट होंगे, है ना। जैसे हम क्या बोलते हैं इसको, जैसे इसको इसको इलेक्शंस को उसमें क्या बोलते हैं, आइदर you will win और you will lose, है ना। देखो अगर मैं बोलता हूँ कि आपके जीतने के चांस हैं, let's say theory जब बनाते हैं तो थ्योरी में हमें थोड़ा एग्जैक्टनेस रखनी होती है, तो इसलिए टोटोलॉजिकल बातें क्या होती है थोड़ा सा पोएटिक तरह से शेप दे देती हैं थ्योरी को, एंड थ्योरी बहुत लंबी प्रोलॉन्ग नजर आती है, तो जनरली रिसर्चर्स को लाइक नहीं करते, तो इसलिए हम ये वर्ड पढ़ते हैं। ओके, जैसे मैं बोलता हूँ कि आपके चांस हैं जीतने के, उसमें जीत और हार दोनों शामिल हो गई, लेकिन बोलते हैं या तो आप जीतेंगे या तो आप हारेंगे, that is stating the obvious. हमने पहले ही जो शब्द कहा, पहले ही जो हमने बोला या तो आप सिलेक्ट होंगे या तो आप नहीं होंगे, है ना, ऑटोमेटिकली। या जब हमने सिलेक्ट होने पर लगा दिया था ऑटोमेटिकली उसमें था सिलेक्ट नहीं होना भी शामिल था। तो इसीलिए बोलते हैं कि या तो आप बोलते हैं, आपसे दोस्त पूछते हैं पार्टी में आओगे, वो बोलते हैं आप बोलोगे अगर हाँ, आप बोलते हैं शायद, है ना, शायद से आंसर कंप्लीट हो जाता है, बोलते हैं या तो मैं आऊंगा या तो मैं नहीं आऊंगा, तो इसको हम बोलते हैं that is a tautological style, जिसमें आप दोनों ही पॉसिबिलिटी जो एक में शामिल हो सकती थी आप दो तरह से इसको बोलते हैं, ठीक है। तो इसलिए थ्योरी बिल्डिंग में इसको जनरली पसंद नहीं किया जाता, हम रिसर्च के चैप्टर में पढ़ते हैं, ये एक मेजर फ्लॉ रहता है बहुत सारी थ्योरीज का। ओके then ठीक है, ओके अगले सवाल पे चलते हैं। यहाँ पर था हमारा हार्मोनिक डिसहार्मोनिक सिस्टम। सिंपल सी चीज होती है, ये आंद्रे बेते ने कहा कि जैसे मान लीजिए कि मैं अगर अपर कास्ट इंसान हूं, अपर कास्ट, ठीक है, मेरी अपर कास्ट है और मेरे पास मान लीजिए बहुत सारा स्टेटस भी है, ठीक है, मैं कास्ट में भी ऊपर हूं, स्टेटस में स्टेटस में भी ऊपर हूं, मेरे पास वेल्थ भी बहुत है एंड ठीक है, एंड पॉलिटिकल पावर भी है मेरे पास, ठीक है, पॉलिटिकल पावर भी है मेरे पास। तो अब, अब मैं क्या कह रहा हूं कि status, wealth, political power and ये तीनों चीजें मेरे पास इकट्ठी हो गई, तो स्टेटस मेरा जो क्या है वो एक सिस्टम क्या बना दिया मैंने, क्रिस्टलाइज सिस्टम बना दिया। आगे लेंस की देखा ना हमने, लेंस की आएगा अभी, तो हमने क्रिस्टलाइज कर दिया कि मेरे पास स्टेटस भी है, वेल्थ भी है, पावर भी है। लेकिन ऐसा देखो इसके उल्टा भी हो सकता है कि किसी के पास स्टेटस हो लेकिन वेल्थ ना हो या पावर भी ना हो। जैसे जैसे बहुत सारी जगहों पे देखते हैं आजकल हम, जैसे जो ब्राह्मण्स होते हैं बहुत जगह पे हम पढ़ते हैं ना, एक गरीब ब्राह्मण था, गरीब ब्राह्मण था मतलब उसके पास स्टेटस तो था लेकिन वेल्थ नहीं थी शायद, है ना, पावर भी शायद ना हो। ओके, तो अब ऐसे सिस्टम में हार्मोनिक एंड डिसहार्मोनिक की बात कहां से आई? तो अब मान लीजिए कि आप को मैंने बोला कि ओके कि आप let's say आप पढ़े लिखे हैं, आजकल के ज़माने में ना ब्राह्मण कौन है, जो पढ़ा लिखा इंसान है, है ना, वही मॉडर्न डे ब्राह्मण है, ठीक है। तो अब पढ़ा लिखा इंसान हो आप, पीएचडी कर लिया आपने, लेकिन आपको जॉब ही नहीं मिल रही है, आप जॉब के लिए क्लरिकल लेवल की जॉब ढूंढ रहे हो या फिर कहीं पर कोई छोटा मोटा काम कर रहे हो, बहुत पीएचडी की हुई है आपने किसी अच्छी जगह से, लेकिन जॉब नहीं थी आपके लिए, तो आपने वो जॉब, वो आपने कोई छोटी जॉब कर ली, तो उसको क्या बोलते हैं हम, उसको बोलते हैं डिसहार्मोनिक सिस्टम हो गया है कि जितना आपका जो लेवल कैपेबिलिटी थी उसके हिसाब से if you are not being rewarded तो that become the disharmonic system. तो आंद्रे बेते क्या बोलते हैं, जैसे मान लीजिए आज के जमाने में कॉन्स्टिट्यूशन कह रहा है कि सब बराबर हो जाएंगे, कोई कास्ट छुआछूत ऐसे कुछ चीज नहीं होगी, लेकिन लेकिन आपके साथ क्या होता है कि कास्ट सिस्टम के चलते आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो जाता है, तो आप क्या बोलते हो, डिसहार्मोनिक सिस्टम बन रहा है कि हार्मोनी प्रमोट की जा रही है कागजों में, लेकिन प्रैक्टिकली देखें तो वो प्रमोट नहीं हो रही है, प्रैक्टिकली आपको लगता है कि इनइक्वालिटी वगैरह एग्जिस्ट करती है, that becomes disharmonic. Harmonic क्या होता है, जो कहा जा रहा है वही प्रैक्टिस होता है एंड लोगों को उसमें कोई कोई अंतर नजर नहीं आता। मैं अगर let's say मैं कागजों में बोल दूं कि सभी में डिफरेंस होगा, जो अमीर है वो उसको ये फायदे मिलेंगे, गरीब को ये नुकसान होगा, कागजों में ऐसे लिखा हुआ है, लिखा भी हुआ है एंड प्रैक्टिकली वो होता भी ऐसे ही है, तो एंड लोग मान लेते हैं कि हाँ ऐसा होगा ही, क्योंकि पुराने जमाने में ऐसा होता है ना कि मान लीजिए अगर आपकी जो ऊंची कास्ट है, अपर कास्ट है, मान लीजिए किसी की लोअर कास्ट है, एंड जो कागजों में लिखा भी हुआ था, जो हमारे बहुत सारे जो हम देखते हैं हमारे जो जो टेक्स्ट हैं, रिलीजियस टेक्स्ट हैं, उसमें लिखा भी हुआ था कि ओके जो अपर कास्ट को ये हमें जो फायदे देने हैं, लोअर कास्ट को ऐसे नुकसान होगा, तो लिखा भी हुआ था, लोग मान भी लेते थे कि हाँ ये तो हमारा कर्म है, हमें इस कास्ट में जन्म मिला, ये तो हमारा जो ओवरऑल हमारे जो पुराने कुछ होंगे जो सिस्टम का हिसाब से, तो लोग मान भी लेते थे, ठीक है। तो that that was a harmonic system. जैसे जैसे आगे बढ़े, मॉडर्निटी आई, कॉन्स्टिट्यूशन आया, उसने बोला नहीं कोई कास्ट सिस्टम में भेदभाव नहीं होगा, ठीक है, एंड अकॉर्डिंगली भेदभाव नहीं होगा, लेकिन तब भी अगर भेदभाव चल रहा है तो डिसहार्मनी आ जाएगी, that becomes disharmonic system, ठीक है। तो ये सिंपल सिंपल चीजें, बहुत मुश्किल नहीं है। ओके, then crystallization मैंने आपको बताया कि अगर तीनों चीजें status and wealth and power एक ही इंसान में कॉन्सेंट्रेट हो जाती हैं तो बोलते हैं स्टेटस क्रिस्टलाइज हो गया। अगर बटा हुआ नहीं, स्टेटस किसी के पास हाई है, वेल्थ किसी के पास हाई है, पावर किसी के पास हाई है, तो हम उसको क्या बोलते हैं कि वो स्टेटस क्रिस्टलाइजेशन नहीं हुई है, अभी भी वो थोड़ा सा जो बटा हुआ है, ठीक है। It is not crystallized, एक ही इंसान में सब कुछ जो, या फिर एक ही कम्युनिटी एक ही ग्रुप में सब कॉन्सेंट्रेट नहीं हो गया, क्रिस्टलाइज नहीं हो गया, स्टेटस क्रिस्टलाइजेशन ये जेरार्ड लेंस्की ने कहा था। ओके, ठीक है। एंड then उसके बाद थियोलॉजी कि भगवान की जो स्टडी करते हैं उसमें कह रहे हैं कि जो लड़कियों वाले भगवान, जो लड़कियां गॉडेसेस हैं, जो गॉडेसेस की पढ़ाई क्यों नहीं होती, गॉडेसेस के बारे में क्यों नहीं बोला जाता, जितने भी जो टॉप भगवान हैं, ऑसम भगवान हैं, उसमें लड़कियां बहुत ही कम है। हिंदू धर्म में एक जैसे जैसे हम मान लीजिए देवी की जो पूजा की जाती है, बहुत ही जैसे ना लिमिटेड भगवान जो है हिंदू की हैं, तो इसलिए कैरल क्राइस्ट एंड जैसे वो कहते हैं कि क्रिश्चियनिटी में तो बहुत ही जो लिमिटेड नंबर ऑफ वुमेन नजर आती हैं, जो गॉडेसेस है ही नहीं है। वो कहते हैं जब भगवान ही नहीं बनाया आपने गॉडेसेस को, बहुत ही कम दर्जा दिया, तो ऑटोमेटिकली समाज में भी रिफ्लेक्ट होता है, वो समाज में भी वुमेन सेकंड ग्रेड की जैसे ही नजर आती हैं। अकॉर्डिंगली वो चाहती हैं कैरल क्राइस्ट कि हम जो जो गॉडेसेस की स्टडी करें, एंड गॉडेसेस की स्टडी होगी तो लोगों में ऑटोमेटिकली एक शायद समाज में हम ऐसी बात आ सकते हैं कि जहाँ पे विमेन का दर्जा भी बढ़े। ओके, कैरल क्राइस्ट का आइडिया था वो। ओके, देन वो जब कॉम्टे का पढ़ते हैं, कॉम्टे बोलते हैं कि पहले जैसे समाज में बहुत रिलीजन ही रिलीजन था, आगे बढ़ते गए साइंस का, साइंस का जो लेवल बढ़ता गया, साइंस समाज पे ग्रिप बना दिया, एंड लोग, लोग ऑटोमेटिकली समाज में भी लोग चाहते थे कि साइंस के थ्रू ही चीज़ें को एक्सप्लेन किया जाए। पहले सारे थियोलॉजिकल मतलब कि रिलीजन के नाम से एक्सप्लेन होते थे, करते करते फिर मेटाफिजिकल हुआ थोड़ा सा जो, जो साइंस और रिलीजन के बीच का दौर, एंड देन पॉजिटिव, सब कुछ साइंस से एक्सप्लेन होगा, वो वाला दौर आ जाएगा। तो इतिहास कहते हैं ऐसे ऐसे चलेगा आगे कि पहले सब थियोलॉजिकल था, अब फिर मेटाफिजिकल हो गया, अब पॉजिटिव मतलब सब कुछ science based, rationality, logic based चलेगा। ओके जी, देन होमो हायरार्किकस की होमो मतलब ह्यूमंस की ह्यूमन हायरार्की में लगाने की टेंडेंसी कहां पर है, वो कह रहे हैं भारत में है, वो है कास्ट सिस्टम में। वो कह रहे हैं वेस्ट में क्या होता है, वेस्ट में हम कहते हैं होमो इक्वलस, ठीक है, ह्यूमंस को इक्वल करने की टेंडेंसी होती है, वहां पर कास्ट नामक चीज नहीं है वेस्ट में, वहां क्लास नामक चीज है। एंड क्लास को कहते हैं ओपन सिस्टम है कि अगर आप में जो जज्बा है ऊपर आ जाओ, ठीक है, अमीर बन के दिखा दो, ठीक है, क्लास। तो ये आइडिया किसका है, लुई दुमो का। वो कह रहे हैं इंडिया में इसलिए हायरार्की बनी रहती है एंड हायरार्की के साथ साथ लोगों के साथ अन्याय भी बहुत होता है, ऐसी बात भी करते हैं वो। होमो हायरार्किकस लुई दुमो फ्रांस से आके लिखते हैं इंडिया में, उनको भारत सरकार ने अवार्ड भी दिए थे बहुत सारे, बहुत बढ़िया स्टडी की थी। ओके, देन उसके बाद आता है कि मॉडर्न इंडियन ट्रेडिशन, योगेंद्र सिंह जी ने इतनी ग्रैंड स्टडी कर दी। अभी तक जो भारतीय जो, जो पूरे के पूरे सिस्टम्स को लेके बहुत सारी स्टडी थी कि इस्लाम का क्या इंपैक्ट रहा, वेस्टर्न जो आए थे ब्रिटिश हमारे देश में क्या इंपैक्ट रहा, मल्टीपल तरह के इंपैक्ट्स की बात होती गई होती गई। तो लेकिन वो किसी ने किसी ने किसी ने वेस्ट की स्टडी करी थी, किसी ने इस्लाम की स्टडी की थी, योगेंद्र सिंह ने आके सारी स्टडीज इकट्ठी कर दी एंड एक ग्रैंड एक जो थ्योरी बनाई। तो इसलिए योगेंद्र सिंह जी को हम क्या बोलते हैं कि जो मॉडर्न इंडियन ट्रेडिशन का सबसे जो बड़ा मॉडल है उन्होंने बनाया। ओके, देन उसके बाद जो हम देखते हैं next A M Shah. A M Shah ने बोला कि हाउस होल्ड डायमेंशन की बात की थी कि हमारे देश में जो फैमिलीज होती हैं, पर्टिकुलरली फैमिलीज किस तरह से वेरियस उससे गुजरती रहती हैं कि जो पर्टिकुलरली न्यूक्लियराइज हो जाती हैं, फिर ज्वाइंट हो जाती हैं, न्यूक्लियराइज ज्वाइंट हो जाती है, घूमती रहती हैं। एंड देन जो महुआ में स्टडी करी आईपी देसाई ने, आईपी देसाई भी जो बात करते हैं कि फैमिली लाइफ अभी डिक्लाइन पे नहीं है, जो ऐसे बहुत सारी स्टडीज में दिखाया जाता है कि फैमिली लाइफ डिक्लाइन पर है, वो उनका मानना है कि फैमिली लाइफ कोई डिक्लाइन पर नहीं है। एंड पर्टिकुलरली जो ए एम शाह की स्टडी है वो हाउस होल्ड डायमेंशन पर बहुत जोर देती है कि फैमिली को कैसे हाउस होल्ड के जैसे देखा जाता है, उसके बारे में बात करते हैं। हाउस होल्ड क्या होता है इस पर एक सेपरेट टॉपिक हम पढ़ेंगे। एंड देन यूनिवर्सलाइज पर्टिकुलराइज, मैंने आपको एग्जांपल भी बताया था इसका कि आप मैकडोनल्ड तो भारत में आ गया, लेकिन यहां पर आकर भारत में आ गया मतलब हम कुछ ना कुछ हम एक यूनिवर्सलाइजिंग एस्पेक्ट देख रहे हैं कि अच्छा मैकडोनल्ड दुनिया भर में अवेलेबल है, इंडिया में भी अवेलेबल है लेट्स से, और वो यूके में भी, यूएसए में भी, मैक्सिको में भी, सब तरफ अवेलेबल है, लेकिन हर जगह के हिसाब से वो अपना मेन्यू बदलता जा रहा है, पर्टिकुलराइज भी करता जा रहा है। तो उसको हम क्या बोलते हैं कि लोकल के हिसाब से ग्लोबल चीज अपने आप को ढाल लेती है, ग्लोकलाइजेशन। लोकल के हिसाब से आइडिया को आप चेंज कर देते हो, ग्लोबल आइडिया को, that is glocalization. Okay, then उसके बाद हमारे पास था ग्रेट ट्रेडिशन, लिटिल ट्रेडिशन। जैसे कि आप देखते होंगे ना महाभारत, रामायण, या फिर महाभारत का एग्जांपल लीजिए। महाभारत एक बहुत बड़ा ग्रंथ है, ठीक है, एंड लिखा गया, लेकिन लोकल लेवल पर देखें, लोकल लेवल पर उसके अलग अलग वेरिएशन दिखती हैं, अलग अलग वेरिएशन। हिमाचल में महाभारत का कुछ और वर्जन नजर आता है, तमिलनाडु में कुछ और नजर आता है। तो ग्रेट ट्रेडिशन तो है कि एक बड़ा ग्रंथ महाभारत जो लिखा गया होगा जो ऋषि व्यास द्वारा शायद, ठीक है। एंड then little tradition क्या हुआ कि जैसे अब ना इसलिए जो क्या लिखते हैं रॉबर्ट रेडफील्ड, वो स्टडी करते हैं, वो कहते हैं कि ना जो जो लिटरेट्स हैं, जो पढ़े लिखे हैं, जो किताब में देख सकते हैं, लिटरेट तो ग्रेट ट्रेडिशन फॉलो करते हैं जो किताबों में लिखा हुआ है, लेकिन जो अभी बहुत सारी वो कहते हैं जनता जो होती है वो इलिटरेट होती है, एंड इलिटरेट होती है तो उसके बाद क्या करती है वो अपने हिसाब से, अपने लोकल कल्चर के हिसाब से उस बड़े ग्रंथ को या उस बड़े आइडिया को अपने लोकल लेवल के हिसाब से मोल्ड कर देती है, उसको लोकल टच दे देती है, तो उसको कहते हैं लिटिल ट्रेडिशन, ठीक है। ग्रेट इंपैक्ट करता है लिटिल को, लिटिल इंपैक्ट करता है ग्रेट को, अकॉर्डिंगली चलता रहता है। जैसे हम ये भी मानते हैं ना कि जो त्यौहार था, जो रक्षाबंधन का त्यौहार है, रक्षाबंधन का त्यौहार एज सच एग्जिस्ट नहीं करता है, it was a little tradition. बहुत कुछ ऐसे थोड़े से लोग जो यूपी में सलूनो एक जो त्यौहार होता है वो मनाया जाता है, सलूनो करते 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 कि रक्षा का त्यौहार था, करते करते रक्षाबंधन में तब्दील हो गया, पूरा देश मनाना शुरू हो गया। लिटिल ने जो ग्रेट को इंपैक्ट किया, उस पर फिर लिखा भी गया कि अच्छा कि रक्षाबंधन का क्या है इतिहास एटसेट्रा। जब लिखा गया, पढ़े लिखे लोग उसकी बात कर रहे हैं, तो क्या बन जाता है वो ग्रेट ट्रेडिशन। लिटिल ट्रेडिशन क्या है कि हाँ मैंने सुनी है कोई कहानी, अपने हिसाब से उसको मैं मोल्ड कर देता हूँ, जनरेशन दर जनरेशन जब ट्रेवल करती है वो बहुत ही लोकल एक उसमें टच आ जाता है। ओके, then उसके बाद जो हमारा जो प्रिमिटिव मोड ऑफ प्रोडक्शन की हमारे देश में एग्जिस्ट करते थे कुछ बहुत सारे जो जो लोग थे, उसको बाद में आर्यन आए, आर्यंस ने आके इन्वेड किया, हम, हम गुलाम बना लिया लोकल लोगों को, एंड वो कहते हैं वहीं से कास्ट सिस्टम की शुरुआत भी नजर आती है। जो लोकल थे जिनको गुलाम बना लिया उनको दासी यूज कहा गया, दास बना दिया उनको, एंड लोअर कास्ट बना दिया विद टाइम। जो आर्यंस वगैरह थे खुद को अपर कास्ट उन्होंने घोषित कर दिया। तो ये जो ए आर देसाई जी का आइडिया है, एंड घुरे इस बात को वैसे ज़्यादा नहीं मानते, तो जो देसाई जी अपनी किताब में लिखते भी हैं इसको। ओके, श्रीनिवास का मैंने बताया आपको एट्रीब्यूशनल अप्रोच है कि एट्रीब्यूट्स स्टडी करने हैं हमें कास्ट के, कि कास्ट सेगमेंटेड होती है, सेगमेंट कर देती है कि एक कास्ट के लोग आपस में बड़े जुड़ते हैं, एंड then उसके बाद कास्ट में जैसे हम ऑक्यूपेशन की बात करते हैं, कास्ट का जुड़ी होती है, कास्ट में मैरिज की रिस्ट्रिक्शंस होती हैं। एट्रीब्यूट्स की बात करी किसने, हमारे एम एन श्रीनिवास जी ने, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सब जो एट्रीब्यूट्स हमें जानते जानते हैं। बाकी मैं आपको कोर्स के बारे में बता दिया, कोर्स के स्ट्रक्चर के बारे में। 2023 का हमारा कोर्स है जो कि मार्च एक को, अगर आप अभी तक लेक्चर देख रहे हैं that means आप काफी सीरियस स्टूडेंट हैं, तो मार्च एक तक हमारा जो बैच में अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आपको थोड़ा सा डिस्काउंट मिल रहा है, उसके बाद भी ज्वाइन कर सकते हैं, बस वो डिस्काउंट खत्म हो जाता है। तो फर्स्ट मार्च तक है ये। And again I want to tell you कि इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. जैसे बहुत बार आपको होता है कि मैं करूं शुरू कि ना करूं, मुझसे हो रहा है कि नहीं होगा, हर साल बच्चे निकलते हैं, लेकिन हर साल बच्चे नहीं भी निकलते हैं ना, टोटल लॉजिकल स्टेटमेंट, ठीक है। तो इसीलिए यहां पर इंपॉर्टेंट बात क्या है कि एक मौका, अपॉर्चुनिटी क्रिएट करना। देखो मैं एक सिंपल सी बात बताऊं, जैसे ना यहाँ पर एक जो होता है कि let's say कि मैं बाहर घर से निकलूं कि ना निकलूं, देखो एक ना इसको ना एक मैंने इस पे एक मैंने आपको वीडियो भी बनाया था वैसे, तो वो क्या होता है कि ना हमें अपने लक का रेडार को बढ़ाना पड़ेगा। लक का रेडार, इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, लक का रेडार मतलब जो अगर मैं अगर ना मैं बहुत ही कम चीज़ों से इंटरैक्ट करता हूँ, बहुत ही कम लाइफ में चांस लेता हूँ, तो तो बहुत ही ज़्यादा हाई चांस है कि मैं लकी कभी होऊंगा ही नहीं, ठीक है। अगर लेट्स से मैंने कुछ यहाँ पे कुछ मैंने हाथ अटका दिया, कुछ वहाँ पे कुछ वहाँ पे, मैं जितनी जितनी चीज़ें मैं एक्स्ट्रा करूँगा उतना मेरा chance of becoming lucky will increase, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से मैंने अगर UPSC का कभी फॉर्म ही नहीं भरा, UPSC की कभी किताब ही नहीं पढ़ी, तो हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट गारंटी है मैं कभी IAS ऑफिसर बन ही नहीं सकता, ठीक है। मैंने फॉर्म ही नहीं भरा तो, लेकिन अगर मैंने फॉर्म भरा, अब मैंने चांस बनाना शुरू किया है, फॉर्म भरा मैंने तो चांस है शायद मैं बन सकता हूं, उसके बाद मैंने पढ़ाई करनी शुरू करी, चांस और बढ़ेगा, ठीक है। मैंने जो टेस्ट लिखे चांस और बढ़ेगा, मैंने उसके बाद जो टेस्ट लिख के रिव्यू किया, फीडबैक लिया, चांस और बढ़ेगा। गेटिंग इट? अगर मैंने जिस मैंने अपने लक के रेडार को मैंने जो हमारा जो होता है ना एंटीना, एंटीना को मैंने बहुत छोटा रखा हुआ है, तो चांसेस भी बहुत कम है ना, बहुत कम चीजें ग्रास्प करेगा। उसके एंटीना को मैंने वाइड कर दिया, खोल दिया एंटीना को, तो ऑटोमेटिकली मेरे लकी होने के चांसेस बढ़ते रहेंगे। लकी होने की बात क्यों कर रहा हूं मैं? आप कहेंगे सर मेहनत करेंगे तो पक्का होगा, नहीं, गारंटी कभी नहीं होती। हमें हमेशा मेहनत करनी है, जी तोड़ मेहनत करनी है, क्योंकि इट्स अ टफ एग्जाम, ठीक है, इतनी मेहनत करनी है। उसके बाद उसके बाद भी कहीं ना कहीं एलिमेंट रहता है कि मान लीजिए मैंने भी मेहनत की, आपने की है, तो किसको सिलेक्ट करें बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए चांस ऑफ जो लक का एलिमेंट हम कभी इसको कंप्लीटली एलिमिनेट नहीं कर पाएंगे, लेकिन जितनी मेहनत करते हैं उतना हम आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, उतना हमारे लकी होने के चांस बढ़ जाते हैं। गेटिंग इट? तो बस इसी बात पे फोकस करो एंड सिंपल सी चीज़ों पर फोकस करो, पढ़ाई पे फोकस करो, and I would be very happy to to see you getting through. And जो बन पड़े हमसे, जो हेल्प हो सके हम यहाँ पे कोशिश करते हैं। हम क्वालिटी कंटेंट तो निकाल ही रहे हैं, चाहे वो ऑप्शनल हो, चाहे वो जीएस हो, चाहे वो एसए हो, चाहे वो सी सैट हो, है ना, वेरियस तरह के कोर्सेज अवेलेबल हैं। एंड बहुत से बच्चे हमारे साथ ऑप्शनल के लिए जुड़ते हैं, बट जीएस के लिए शायद उनको लगता है कि हम कर लेंगे मैनेज। तो इसलिए मैं आपको चाहता हूँ बताना, हम लोएस्ट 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 हम कॉस्ट में हम चीज़ें निकालते हैं, आपके लिए टॉप क्वालिटी कंटेंट बनाते हैं। तो I want you to come with us for all the subjects. हम बहुत ज़्यादा, हमारी छोटी सी टीम है, हम बहुत ज़्यादा मेहनत करके कंटेंट बनाते हैं एंड वो कंटेंट में से साल दर साल सवाल नजर आते हैं, क्योंकि मेहनत करके बनाया गया है। बहुत मेहनत, सभी मेहनत करते हैं, लेकिन पर्टिकुलरली से touchwood God has been really kind, हम जिस जिस दिशा में मेहनत करने की कोशिश करते हैं वहां बहुत बच्चों की हेल्प हो रही है। आप भी आइए, ठीक है, एंड आप भी आइए एंड साथ जुड़िए, ठीक है। मेहनत कर रहे हैं तो हमारा मतलब तो वही है ना कि बेटर जितने ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ेंगे उतना फायदे की बात है। ऑलराइट, तो उतना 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 हम अपने अपने जो हमारे लक के रडार को फैलाएंगे कि अगर हमने सिर्फ पांच बच्चों को पढ़ाया तो हद से हद पांच रैंक निकल पाएंगे, लेकिन अगर हमने पांच हजार बच्चों को पढ़ाया, अब चांस बढ़ गया है, शायद हम पचास या पांच सौ रैंक भी दे पाएं, ठीक है। तो यही चीजें हम भी चाहते हैं, हम लक के रडार को बढ़ाएं, ज्यादा से ज्यादा बच्चों के साथ जुड़ें, मेहनती बच्चों के साथ जुड़ें एंड बच्चों को मेहनत करने की एक बात समझाएं कि मेहनत करेंगे उसके बाद वी विल अज्यूम कि कुछ अच्छा होगा हमारे साथ। ऑलराइट, चलो दोस्तों, ठीक है। बाकी अगर आपको कुछ और सवाल हैं तो हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं, देख सकते हैं, मेहनत करते रहिए और एटसेट्रा एटसेट्रा बहुत कुछ। उसका कोई मेरे पास कोई तोड़ नहीं है मेहनत करने का, मेहनत करनी तो करनी है, आठ घंटे पढ़ना है तो पढ़ना है। ऑलराइट, दो हज़ार तेईस का बैच एक मार्च से शुरू हो रहा है एंड एक मार्च से पढ़ाई करेंगे, धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। ऑलराइट, चलिए दोस्तों, bye bye, take care, good night.